यहाँ पे सी की आय बी की आय से 30% अधिक है तथा बी की आय ए की आय से 30% अधिक है, तो सी की आय ए की आय से कितने परसेंट अधिक है ये आपको बताना है। फ्रेंड्स देखेंगे अपन यहाँ पे एक चीज़ देखेंगे अपन, जो ए की आय है उससे बी की आय 30% अधिक है, यानी ए की आय हमने मान ली 100, तो बी की आय कितनी होगी 30% अधिक यानी 130। ठीक है, अब सी की आय जो है वो बी की आय का 30% अधिक, यानी बी की आय का 130 पर 30% अधिक है, तो इंटू ए 130 अपॉन 100 करेंगे तो कितना आएगा, यहाँ पे 0 0 कट जाएगा, 13 इंटू 30 169, यानी सी की जो वैल्यू आएगी वो आएगी 169। तो अब अपन को बताना है यहाँ पे कि सी की ए की आय से सी की आय कितनी अधिक है, तो ए की आय है 100, सी की आय है 169, तो कितनी अधिक है यहाँ पे 69 है, कितने पे है 100 पे, तो कितनी यहाँ पे परसेंट निकालेंगे तो 100 से 100 कट जाएगा, तो 69% आंसर आ जाएगा। इसको अपन एक दूसरे तरीके से कैसे कर सकते थे, यहाँ पे आप देखोगे फ्रेंड्स ए बी सी, अगर मान लो यहाँ पे सी की आय बी की आय से 30% अधिक है, सी की आय बी की आय से 30% अधिक का मतलब होता है 100 है तो ये 130 है। अगर आगे देखेंगे बी की आय ए की आय से 30% अधिक है, तो बी की आय से 30% अधिक, इसको ये 100 है तो ये 130 है। अब इसका रेशियो सेम करना होगा तो इसकी जगह यहाँ पे 100 आ जाता है, यहाँ पे ये वाली वैल्यू आ जाती है, तो इसका इंटू करेंगे यहाँ पे 0 0 यहाँ पे कॉमन ले लेते हैं तो ये 169 आएगा, यहाँ पे 130 आएगा, यहाँ पे 100 आएगा। तो 100 से कितनी ज़्यादा है 169 है, तो 69% यहाँ पे आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखोगे यहाँ पे फ्रेंड्स, P तथा Q and R एक कार्य को क्रमशः 45, 15 और 5 दिन में पूरा कर सकते हैं, तो तीनों एक साथ मिलकर इसी कार्य को कितने दिनों में पूरा कर सकते हैं ये आपको बताना है। फ्रेंड्स P 45 दिन में काम कर सकता है, Q 15 में, R 5 में। अपन इन सब की एक ऐसी वैल्यू ले लेते हैं जो इन सब की डिविजुअल हो, यानी इन सब से भाग जा सके। तो ऐसी अपन ने 45 जो है इसका एलसीएम ऐसी ले लिया अपन ने, जो कि अब हमारा पूरा काम हो गया, ये हमारा पूरा कार्य है 45। अब P कितने दिन में कर पाएगा, अगर 45 काम को 45 दिन में कर रहा है तो एक दिन में एक काम करेगा। Q अगर 15 दिन में 45 काम कर रहा है तो एक दिन में 3 करेगा। ऐसे ही आर एक दिन में 9 काम करेगा। अब देखते हैं एक दिन में तीनों कितना करेंगे, तो इन दोनों तीनों का प्लस करेंगे तो 13, यानी एक दिन में तीनों मिलकर 13 काम कर रहे हैं। तो अपन 45 काम तीनों से करवाना है तो 45 डिवाइड बाई 13 आपका आंसर आ जाएगा, यानी 45 बाई 13 दिन में यहाँ पर तीनों मिलकर इस काम को कर सकते हैं। क्वेश्चन है 50 संख्याओं का औसत मान 18 है। यदि संख्या 18, 32, 65 को गलती से 25, 29, 56 ले लिया था तो सही औसत मान ज्ञात कीजिए। फ्रेंड्स इसमें आपको सही औसत मान बताना है। अगर फ्रेंड्स सही संख्या हमारी ये थी और हमने इस वाली संख्या से जो एवरेज निकाला था वो 18 है, तो इस हिसाब से कितना एवरेज आएगा वो आपको बताना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, जो 50 संख्याओं का औसत जो चेंज हुआ है वो सिर्फ इन तीन संख्याओं की वजह से हुआ है, क्योंकि हमने गलत लिख लिया था। तो बस इन्हीं संख्याओं को देख लेंगे कि कितना अंतर है इन दोनों में। तो फ्रेंड्स अगर इन संख्याओं का सम देखा जाए तो ये 115 है, इन तीनों संख्याओं का औसत देखा जाए तो 110 है। अब बस डिफरेंस कितने का है, 5 नंबर का है। 5 नंबर यानी कम लिख दिए हैं यहाँ पे, गलती से 5 नंबर का सम कम था। तो जो 5 नंबर का जो डिपेंड करेगा वो 50 संख्याओं पर बट जाएगा, क्योंकि एवरेज जो है 50 संख्याओं पर देखा जाएगा। तो 50 का 5 अपॉन 50 करेंगे तो 1/10 आ जाएगा, यानी 0.1 एवरेज जो है हमारा कम आया था, क्योंकि हमने यहाँ पे कम वैल्यू ली थी। अगर हम इस वाली वैल्यू से लेते तो हमारा 0.1 एवरेज बढ़ जाता, 0.1 एवरेज बढ़ जाता। तो अब क्या करेंगे, जो एवरेज था हमारा 18 उसमें अपन 0.1 प्लस कर देंगे तो जो नया जो ओरिजिनल जो सही वाला एवरेज आएगा वो आएगा अपन 18.1, जो आपका हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे friends, a cube plus 2 cube plus dot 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 9 cube, यानी फ्रेंड्स इसका मान आपको बताना है। ये आप देख रहे होंगे फ्रेंड्स, ये क्या है, एक सीरीज बन रही है। कौन सी सीरीज बन रही है, 1 cube plus 2 cube plus dot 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 n का क्यूब। यानी फ्रेंड्स सम ऑफ, इसका एक फॉर्मूला होता है सम ऑफ एन टर्म्स का क्यूब का sum of cube of sorry sum of n terms of cubes, ठीक है। इसका एक फॉर्मूला होता है, यानी क्यूब का सम करते हैं अगर एन टर्म्स का, तो जो हमारा फॉर्मूला होता है वो होता है एन ब्रैकेट में n plus 1 1 होल स्क्वायर, इन सबका n bracket में n plus 1 upon 2 का होल स्क्वायर। ये हमारा फॉर्मूला होता है एक n terms का अगर क्यूब का सम निकालना है, ठीक है। तो n यहाँ पे कितनी है, 9, यानी 9 टर्म्स हैं, 1 से 9 तक 9 टर्म्स हैं। तो n की वैल्यू पुट कर देंगे n n plus 1 upon 2 यानी 9 9 प्लस 1 अपॉन 2, ठीक है। अब इसको सॉल्व करेंगे फ्रेंड्स, तो 9 और 9 प्लस 1 यानी 9 इंटू 10 आ जाएगा, अपॉन में 2 है, 2 से 2 कट जाएगा 5 टाइम्स, तो यहाँ पे जो बचेगा 9 इंटू 5 यानी 45 का होल स्क्वायर। तो 45 का स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है, 20 25, यानी 2025 हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है 14, 42 एंड 84 का महत्तम समापवर्तक क्या होता है, यानी HCF friends आपको निकालना है 14, 42 एंड 84 का। तो फ्रेंड्स HCF में क्या देखते हैं, इन तीनों चीज़ों, तीनों वर्ड्स, इन सभी वर्ड्स में जो कॉमन होता है वही HCF होता है। तो 14 के फैक्टर करेंगे अपन, तो 14 के फैक्टर कौन कौन से होते हैं, 2 इंटू 7, 42 के करेंगे तो 2 इंटू 3 इंटू 7, ऐसे ही 84 के किए जाएंगे तो वो होंगे 2 इंटू 2 3 7। तो इसमें जो कॉमन फैक्टर्स होते हैं उसका जो इंटू करेंगे वही हमारा HCF होगा। तो इसमें जो कॉमन टर्म्स हैं वो हैं 2 इंटू 2 इंटू 2 एंड इसमें 7 7 7, यानी 2 इंटू 7 हमारा यानी HCF जो आ जाएगा वो आ जाएगा 14, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, यदि P का 80% बराबर है Q का 202/5, तो P और Q का अनुपात बताना है। तो फ्रेंड्स P का 80% यानी P into 80% यानी 80/100 एंड Q का 2/5 तो Q का 2/5। 80/100 को अपन डिवाइड करेंगे तो 4/5 आ जाएगा, यानी यहाँ पे देखा जाएगा तो P into 4/5 इधर Q into 2/5, तो जो 5 5 है वो कट जाएगा आमने सामने और 2 से 2 कट जाएगा, तो P की जो वैल्यू आएगी वो आएगी P upon Q, Q यहाँ पे आ जाएगा नीचे एंड 2 जो था वो नीचे पहुँच जाएगा। तो यहाँ पे जो आंसर आएगा P और Q का अनुपात जो आएगा वो आएगा 1/2, यानी अनुपात में 1:2 लिख देंगे, आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, 4000 रुपये की राशि पर 8% प्रतिवर्ष की दर से 6 वर्ष का साधारण ब्याज क्या होगा। इसमें अपन को साधारण ब्याज बताना है। 4000 रुपये हैं 8% की दर से 6 वर्ष के लिए, तो साधारण ब्याज क्या होगा, इसका फॉर्मूला आपने देखा होगा, मूलधन गुणा दर यानी रेट इंटू टाइम होता है।
क्या होता है, P into R into T upon 100। ये होता है SI का फॉर्मूला, यानी सिंपल इंटरेस्ट निकालने का। तो प्रिंसिपल यहाँ पे यानी मूलधन 4000 है, रेट यहाँ पे 8% है और यहाँ पे ईयर जो है वो 6 टाइम। अब बस सॉल्व कर देंगे, 2 0 से 2 0, 8 6 जा 8 6 जा कितने होते हैं 48, 48 इंटू 4 यानी 1920 यानी 1920 रुपये। जो साधारण ब्याज होगा वो 6 वर्ष का कितना होगा, 1920 रुपये होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, ए ने 6000 रुपये निवेश करके व्यापार आरंभ किया। 4 महीने पश्चात बी 8000 रुपये तथा फिर से 4 महीने पश्चात 10,000 रुपये निवेश करके सी जुड़ गया। तो 2 वर्ष के अंत में ए, बी तथा सी के लाभ का अनुपात बताइए। फ्रेंड्स ये एक पार्टनरशिप से क्वेश्चन है। इसमें क्या है, ए ने 6000 रुपये लगाए, बी 4 महीने के बाद आता है 8000 रुपये लगाता है और सी फिर 4 महीने के बाद आता है। तो 2 वर्ष के बाद कितना उनका प्रॉफिट हुआ उसका आपको अनुपात बताना है। तो 2 वर्ष यानी फ्रेंड्स कितना टाइम होता है, 24 महीने। एक वर्ष का टाइम 12 महीने होता है, तो 2 वर्ष का टाइम 24 महीने, यानी 24 महीने के लिए इन्होंने पैसे लगाए। ए ने कितने लगाए, 6000 रुपये लगाए हैं 24 महीने के लिए। प्रॉफिट का जो लाभ का फॉर्मूला होता है वो होता है इन्वेस्ट कितने किए और कितने टाइम के लिए किए। तो वही है, इन्वेस्ट इतने किए और इतने टाइम के लिए किए, तो जो अनुपात आएगा वो प्रॉफिट में आएगा यानी लाभ में आएगा। अब देखते हैं, यहाँ पे देखा ए ने 6000 रुपये 24 महीने के लिए लगाए और बी ने 8000 रुपये लगाए हैं, लेकिन 4 महीने बाद ए से, तो 20 महीने के लिए लगाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो 8000 इंटू 20 किया। सी ने इसके 4 महीने बाद लगाए तो 10,000 रुपये लगाए और कितने महीने के लिए, 16 महीने के लिए। अब यहाँ पे देखेंगे 3 0 इसमें भी है, 3 0 इसमें भी है, 3 0 इसमें भी है, तो ये कट जाएगा। क्या क्या बचेगा यहाँ पे, 30, यहाँ पे 6, यहाँ पे 24, यहाँ पे 8, यहाँ पे 20, यहाँ पे 10, यहाँ पे 16। अब क्या है, एक दूसरे को यहाँ पे काट देंगे। यहाँ पे अगर सॉल्व आप करके देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कैसे कट रहा है। आगे यहाँ पे जो अनुपात आएगा वो आएगा आपका 9:10:10, यानी ABC के लाभ का जो अनुपात आएगा वो आएगा 9:10:10। ठीक है, तो ये सिंपल सा क्वेश्चन था, याद रखना है। इसका फॉर्मूला बस प्रॉफिट बराबर होता है इन्वेस्टमेंट इंटू टाइम, इतना याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे 1.27 का होल स्क्वायर माइनस 1.05 का होल स्क्वायर का मान क्या है आपको बताना है, अपॉन 0.22 था, इसका मान बताना है आपको क्या है। तो फ्रेंड्स इस तरह के क्वेश्चन सॉल्व करने में काफ़ी टाइम लगता है, लेकिन फ्रेंड्स इस तरह के क्वेश्चन जब भी देखें इसमें कोई ना कोई ट्रिक ज़रूर होती है। इसमें जो ट्रिक है वो आप देख रहे होंगे, इन दोनों का पहले ए, इसको ए स्क्वायर है माइनस फिर बी स्क्वायर है, ठीक है।
और यहाँ पे जो आता है वो a plus B का a square plus a minus b आएगा, ठीक है। क्या होता है अगर इसमें देखेंगे a और a b मान लिया अपन ने, तो इसका जो डिफरेंस है वो नीचे है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे 1.27 माइनस 1.05, तो इसका जो यहाँ पे डिफरेंस आया वो कितना आया यहाँ पे 0.22, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे अगर इसका डिफरेंस इतना आ रहा है अप्रोक्सीमेट, ठीक है। अब a मान लिया, इसको b मान लिया, तो a square minus b square a minus b, a इसका फॉर्मूला होता है एक बार प्लस में एक बार माइनस में, नीचे एक बार माइनस में है तो ये कटे आएगा। अब a plus B की वैल्यू क्या है, a की वैल्यू 1.27 है, b की वैल्यू 1.05 है, तो इसका जो आंसर आएगा 2.32 आएगा, ठीक है। इसको अगर प्लस करेंगे तो देख लीजिए यहाँ पे प्लस किया तो 2.32 आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, किसी संख्या का वर्ग उसी संख्या के 3 गुने से 10 अधिक हो तो संख्या बताइए। यानी फ्रेंड्स संख्या हमने मान ली x कोई संख्या है, वो अपने से 3 गुने से 10 अधिक है। किसी संख्या का वर्ग उसी संख्या के 3 गुने से 10 अधिक है, यानी संख्या हमने क्या मान ली, x मान ली, तो उसका जो स्क्वायर है बराबर है अपनी संख्या के 3 गुनों से 10 अधिक, तो हमने लिख दिया 3x plus 10। अब इसको सॉल्व कर दिया x square minus 3x minus 10 बराबर 0। अब ये एक इक्वेशन बन गई क्वाड्रेटिक इक्वेशन। इसको क्या करते हैं, इस बीच वाले के यहाँ पे ऐसे फैक्टर करते हैं जो इन दोनों का मल्टीपल हो। तो इसके जो फैक्टर किए -5x plus 2x minus 10, तो इसमें x common आया तो x minus 5 plus 2 common आया तो x minus 5, तो कॉमन फैक्टर क्या आ गए x minus 5 x plus 2 बराबर 0। अब इसको एक बार 0 के इसमें रखेंगे इक्वल में तो x बराबर 5 आएगा, इसको रखेंगे तो x बराबर -2 आएगा, तो -2 को अपन निगलेक्ट कर देते हैं, x की वैल्यू 5 हो जाएगी, यहाँ पे वो संख्या आएगी 5, ठीक है। तो ये था आपका पार्ट 4 का, पार्ट 3 था ये टॉप 100 क्वेश्चंस का। अब फ्रेंड्स अगले करते हैं अपन पार्ट 4, जो कि आपके इम्पोर्टेंट टॉप 100 क्वेश्चंस में से टॉप 10 क्वेश्चंस होंगे, ठीक है फ्रेंड्स।